दोस्तों, कई लोगों को ये लगता है कि राक्षस, असुर, दैत्य और यक्ष ये चारों एक ही होते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये चारों अलग अलग चीज़ें हैं और ये चारों ही अलग अलग कैटेगरीज में आते हैं और आज हम इन्हीं कैटेगरीज के बारे में बात करेंगे, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। दोस्तों, असुर और राक्षसों में एक सबसे बड़ा अंतर होता है और वो ये होता है कि राक्षस हमेशा इंसान और ऋषि मुनियों से लड़ते हैं, लेकिन असुर हमेशा देवों से लड़ाई करते हैं। अगर आप अब भी राक्षस और असुरों में कंफ्यूज है तो आपको बता दें कि राक्षसों में रावण, महिषासुर, तारकासुर और हिडिंबा, जिसकी शादी महाभारत के भीम से हुई थी। मैंने अभी जिनका नाम लिया ये सभी किरदार राक्षसों की कैटेगरी में आते हैं। दोस्तों, देवताओं के बारे में तो आप जानते होंगे, जिनके राजा इंद्रदेव कहलाते हैं और ये स्वर्ग में रहते हैं। देवता जिस तरह स्वर्ग में रहते हैं बिल्कुल उसी तरह असुर पाताल में रहते हैं और राक्षस जंगलों में रहते हैं। अगर कोई इंसान गलती से जंगलों में राक्षसों के हिस्से में चला जाता है तो वो इंसानों पर हमला कर देते हैं। दोस्तों, अगर हम एक और बार राक्षसों का एग्जाम्पल ले तो रामायण में जब प्रभु श्री राम जंगलों में वनवास के लिए जाते हैं तब वह उनकी मुलाकात सुपर्णखा नाम के राक्षसी से होती है। वही दूसरी तरफ असुरों का ये मकसद ही होता है कि वो स्वर्ग से देवताओं का राज छीन ले। दोस्तों, समुद्र मंथन के दौरान असुरों और देवताओं ने ये योजना बनाई थी कि समुद्र मंथन के बाद जो अमृत निकलेगा वो दोनों में बराबर बटेगा, लेकिन अगर असुरों के पास अमृत पहुंच जाता तो वो देवताओं से ज़्यादा शक्तिशाली हो सकते थे और इसी बात की चिंता देवों के राजा इंद्र को थी और इसीलिए उन्होंने सबसे पहले अमृत देवों को ही पिला दिया था। और उसी दिन से असुर अमृत पाने के लिए तड़पते रहते हैं और तभी से असुरों और देवताओं के बीच में दुश्मनी पैदा हुई थी। दोस्तों, अब हम बात करते हैं राक्षस और यक्ष की। राक्षस और यक्ष दोनों का जन्म ब्रह्मा जी के मानस पुत्र पुलस्त्य के पुत्र विश्वा द्वारा। उनकी पहली पत्नी से राक्षसों का जन्म हुआ और दूसरी पत्नी से यक्षों का जन्म हुआ। और आपको बता दें कि कुबेर देव यक्ष की कैटेगरी में आते हैं और कुबेर देव सबसे अमीर देव माने जाते हैं। वहीं दूसरी ओर राक्षसों के राजा रावण को माना जाता है और रावण और कुबेर ये दोनों ही भाई थे और अलग अलग प्रवृत्ति के थे। दोस्तों, आपने लंका का नाम तो सुना ही होगा और लंका को यक्षों ने ही बनाया था। उन्होंने अपनी बुद्धिमानी और पैसों का इस्तेमाल करके लंका को बनाया था, लेकिन राक्षसों से ये देखा नहीं गया और इसलिए राक्षसों ने यक्षों को लंका से ताकत की जोर से भगा दिया।
और उसके बाद खुद सोने की लंका पर राक्षस राज करने लगे। और जैसा कि आप जानते हैं कि बाद में द्वापर युग में राम जी के द्वारा रावण का वध हुआ। उसके बाद त्रेता युग में भी राक्षसों का वर्णन मिलता है। जब पांडव वनवास में थे तब उनका सामना हिडिंबा राक्षसी से हुआ था और हिडिंबा भीम को देख के उन पर मोहित हुई थी। उसके बाद राक्षसी हिडिंबा का विवाह भीम से हुआ था और उनकी संतान घटोत्कच पैदा हुई थी। दोस्तों, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर बार राक्षस इंसानों की जान ही लेना चाहेंगे, बल्कि कुछ राक्षस तो इंसानों की मदद भी करते हैं। जैसे महाभारत में घटोत्कच ने कर्ण के अमोघ नाम के अस्त्र को अपने ऊपर ले लिया था, जिससे अर्जुन की जान बची रहे। दोस्तों, अब बात करते हैं दानवों की। दोस्तों, दानव की उत्पत्ति महर्षि कश्यप और दक्ष की पुत्री दनु से हुई थी और इसलिए इन्हें दानव कहा जाता है। दोस्तों, दानव आमतौर पर आकार में बहुत ही बड़े और विशालकाय होते हैं। दोस्तों, यूरोप के Irish Mythology में भी दानव गॉडेस का जिक्र है। इसका मतलब हिंदुइज्म यूरोप तक भी फैला हुआ था और आज भी आयरिश लोग दानव गॉडेस को पूजते हैं। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले बेल आइकन को दबाएं और ऑल पे क्लिक करें। मैं आपसे मिलता हूँ किसी और वीडियो में, और तब तक के लिए नमस्कार।